दोस्तों आज हम देख रहे हैं sample paper no.2 आपके 2024 exam के लिए sample papers हैं वो सभी subjects के 5-5 sample papers channel पे उपलब्द करा दिये गए हैं आप चाहें mathematics देखें, physics देखें, chemistry देखें, economics देखें आप जो भी देखना चाहें वो सारे के सारे sample papers उपलब्द हैं इस channel पर इन सभी sample papers को अगर आप तयार करते हैं तो आपके exam की तयारी 2024 की बहुत ही बैतरीन हो जाएगी आप अमना score जो है बहुत ज़्यादा increase कर सकते हैं तो यहाँ पर 2024 का जो हम देख रहे हैं mathematics and aesthetics के लिए sample paper no.2 इस question paper को आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का question paper है जिसमें आपके यह questions हैं जो mcq basis है solar marks के questions आएंगे आपके mcqs जिसमें आपको केवल options सही जो है उनको predict करना है और उनको answer sheet में लिख देना है आपको इसमें solution जो है नहीं करके दिखाना है केवल आपको answer choose करना है solution आपको rough copy में करना होगा इस बार तो मैं आपको direct answers जो है इनके साथ दे रहा हूँ जैसे कि आपका question है mcq ठीक है और यहाँ पर सभी questions 2-2 marks के हैं आपको यहाँ पर 8 questions जो है 2-2 marks के मिलेंगे यह आप देख सकते हो जैसे कि आप first screen पर आप देख रहे हैं 1, 2, 3 3 questions आपके सामने है मैं इसके answers बतायता हूँ आपको इसके बाद जो है आपके 4th, 5th और 6th question है और फिर आपका जो question number है 7th और 8th है तो यह 2-2 marks के सारे mcq रहेंगे केवल आपको options ही choose करना है इसके अलावा जो आपका second question सुरू होगा यह आपका 4 marks का total रहेगा यानि कि 4 questions आपको 4 marks के पुछे जाएंगे each question होगा वो 1 mark carry करेगा आपका first question होगा एक number देगा दूसरा question होगा जैसे first question है यह इसके आप देख रहे है 1 marks का है इस तरह से जो दूसरा question है second question है यह भी आपका 1 marks करेगा and then third question जो है यह भी आपका 1 marks करेगा then fourth question जो है यह भी आपका 1 marks करेगा section B जो शुरू होगा यहाँ पर आपको कोई भी attempt करने होंगे eight questions सभी के questions के answers मैंने देख यहाँ पे लिखा हुआ है सभी questions को solved किया हुआ हर question को यहाँ पे solve किया हुआ है काफी बच्चों का request था कि sir हमें questions अलग और answers अलग दीजिए तो next video से questions अलग और answers अलग मिल जाएंगे जैसे question ये लिखा होगा लेकिन answer उसके नीचे नहीं बलकि बाद में आपको दे दिया जाएगा एक साथ में सारे के सारे PDF में इन PDF को कैसे आपको प्राप्त करना है ये मैं वीडियो के end में आपको निर्देश दे दूगा उसको आप देख लेना आपको पता चल जाएगा कई बच्चों को comment मैंने देखा है हमारी टीम देख रही है तो उनको पता ही नहीं चलता है या तो इसकिप कर देते हैं वीडियो को या फिर सुनते नहीं है या वीडियो के end तक पहुंचते नहीं है तो वीडियो के end में अब जब भी जाओगे तो आपको वहाँ पर इंस्टक्शन्स मिल जाएंगे कि आपको कौन सा PDF कैसे लेना है और सारे के सारे प्लेलिस्ट में अवलेबल है तो इहां पर देखिए फर्स्ट कोश्चन जो है आपका इसमें डियोल स्टेटमेंट का जो आंसर हमें निकालना है वह कौन सा हो जाएगा तो आपने अच्छी तरह के स्पैक्टिस तो कर रखाओगा तो मुझे विश्वास है कि मुझे इसका पर सॉलूशन देने की ज़रूत नहीं है यहां पर भी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा नेक्स जो आपका थर्ड कोश्चन है यह वेक्टर एक्वेशन ओफ लाइन दे रखिए आपको इसकी बतानी है कौन सी होगी ठीक है लाइन की एक्वेशन जो है यहां पर यह दे रखिए तो इसका सही करेक्ट तो आपको केवल आंसर में यही लिखना है जो आपके ऑप्शन में बता रहा है यहां आपको सॉलूचन नहीं करना पेपर में आपना टाइम बरबाद मत करना राफ कॉपी में रफ में यह यहां की लास्ट पेज़ पे जो आपको दिया जाता है एक्स्टर पीज उस पे जब आप निकालोगे तो कितना आजाएगा यह आपका a-b जो आजाएगा यह आजाएगा अंडरूट 13 ठीक है तो यहाँ पर आपका c option correct हो जाता है 5th question की बात करते हैं इस 5th question के answer के अगर हम बात करें तो dy over dx अगर आप निकालते हो इस equation का तो dy over dx निकल जाएगा minus x square upon y square तो यहाँ पर हमारा b option correct हो जाता है इसके बात जो आपका next है the slope of normal to the curve और y का यहाँ पर आपको curve का जो है equation दे रखिए और point दे रखा है 0,4 तो वो कौन सा slope होगा यह आपको बताना है यहाँ पर हमारा answer हो जाएगा जो slope होगा वो होगा minus 1 by 2 यानि की d option जो है correct हो जाएगा और जो है इसके बाद में integration दे रखा है यहाँ पर आपका ठीक है इस integration की value की आएगी यह आपको बताना है यह 7th question में तो हमारा answer हो जाएगा इस equation की value आएगी integration करने पर e to the power x log x square plus में c यहनि की b option जो है आपको यह पर correct हो जाता है इसके बाद जो है आपका 8th question जो mcq का last question रहेगा इसके बाद सारे questions को आपको solve करने होगे यहाँ पर यह 8 question starting के आपको solve नहीं करने है अब यहाँ पर जो है PMF of random variable x b क्या होगा तो आपको इसका बताना है ठीक है तो यहाँ पर इसका जो PMX variable जो हम देखेंगे random में तो वो हो जाएगा आपका शुन यानि की 0c option जो है इसका correct answer हो जाएगा ठीक है तो यह आपके mcq की answers होगे और बाकी मैंने बड़े questions जितने भी हैं इनको solve कर दिया हुआ है जैसे कि आप देख सकते हैं यह आपका answer करना है यह 4 marks question रहेंगा ठीक है तो यहाँ पर 4 marks करना है आपको और सारे के सारे questions करने हैं आपको यहाँ पर options नहीं है ठीक है इस question का answer आपको देना है तो यहाँ पर मैंने दोख़ए इसका answer यहाँ पर दिया हुआ है answer मैंने आभी को सभी जगे पर answers आपको मिल जाएंगे यहाँ पर यह answer इसका इसी तरह से जो second question सारे के सारे जो है one marks question है यहाँ पर चार questions one marks के पूछे जाएंगे जो मैं अभी आप बता चुका हूँ वीडियो के माध्यम से firstly second question जो है इसका answer मैंने यहाँ पर detail solution दिया हुआ है जो second के बाद में third question जो आपको evaluate करना integration को dx में तो यह आपका जो answer आजाएगा वो यह रहा तो इस तरह से सारे answers मैं जो questions के नीचे दे चुका हूँ next video में बच्चों का काफी बहुत जादा request है बहुत बहुत जादा request है कि sir answer ना दे पहले पहले हमें questions दिखाएं उसके बाद जो है हम पहले उसको solve करके check करेंगे और फिर आपके answer से match करेंगे तो यह बहुत अच्छी बात है कि आप लोग practice करना चाहते हैं फिर answers आप match करना चाहते हैं तो मैं अभी जो next आपका part आएगा sample paper number 3 तो उस part में पहले मैं आपको questions दे दूँगा total और उस questions के answers में नीचे दे दूँगा तो आपको क्या आसानी रहेगी पहले आप questions देखोगे questions को खुद predict करोगे फिर answers को match कर लोगे तो उससे आपको पता चल जाएगा कि आपने क्या तैयारी कर रखी है ठीक है fourth question भी आपका एक number कही रहेगा तो यहाँ पर जो है आपका answer आपको detail में नहीं आपर दिया हुआ तो यह एक एक number के 4 questions पूछे जाएगे फिर section B start होगा इस section B में जो है आपको बोला जाएगा कोई भी 8 attempt करिए कोई भी any 8 आपको attempt करना होगा ठीक है और यहाँ पर जो है आपको बहुत सारे questions मिलेंगे इसमें से केवल आपको 8 attempt करना है और सारे questions जो है वो 2 marks देंगे यानि कि 8 questions attempt करते हो तो 2 marks के हिसाब से आपके solar number मिलते है total तो यहाँ पर देखिए जिससे question number third है इसका मैंने आपर answer दिया हुआ है statement के थूँ ठीक है तो यह पूरा का पूरा जो है आपका इसका converse और inverse निकालना होगा ठीक है जोनों ही चीज़ इसने पूछ लिए statement का converse और inverse निकाल दो के तो answer मैंने आपर दिया हुआ है पूरा detail solution है इस तरह से fourth question देखो गया तो यह भी आपका two marks का है तो इस तरह से आप two marks के चलते रहेंगे जब तक हमारा section C नहीं आएगा तो यहाँ पर जो question है इसका answer हमें निकालना था तो देखो यही रहा इसका answer solution ठीक है तो fourth number question इस तरह से हो गया तो इस तरह से यह आपका answer हो गया देख रहे हैं आप आराम से note कर सकते हैं आप लिखना चाहें स्क्रीन सोट लेना चाहें या फिर pdf लेना चाहें तो pdf के solution इस तरह से आपको करना होगा और यह continue जो है आपका solution में बता रहा हूं ठीक है तो इस तरह से आपको यह solutions करने होंगे practice कर लीजिएगा सारा detailed solution दिया है ताकि आपको कोई भी doubt ना रहा है आपके mind में question number five जो है इसका question का solution करेंगे तो यहाँ पर मैंने answer दिया हुआ है तो य यह पूरा का पूरा detailed solution आप देख सकते हैं यहाँ पर six number question आपके सामने screen पर है उसका नीचे है solution और यह रहा इसका solution complete अब इसके बाद जो है next question है 7th number 7th number जो question है यह बहुत important questions है तो 10-24 exam जो आपकी होने वाली है आपके पास समय ही नहीं बचा आप तो 10 दिन से 15 दिन बचे 7th question का answer यहाँ पर है यह complete हो जाता है 7th question फिर 8th question जो है यह भी 2 marks का तो इस तरह से 2-2 marks के चलते रहेंगे आपके questions मैंने सारे solve किये हुए लेकिन आपको केवल 8 ही solve करने ध्यान रगना है यहाँ पर general solution बताना है इसका तो यह रहा general solution इसका आप note कर लेंगे यहाँ से यह हो ज 10th question इसको आपको evolute करना है यह भी 2 marks का है इसको आप evolute कर देंगे इसके बाद जो है आपका 11th question है 11th question का answer इसी के नीचे है next जो आपका sample paper number 3 रहेगा उसमें मैं आपके answers जो है वो मैं सबसे last में दूंगा ताकि आप लो practice पहले कर लें अब इसके बाद 12th number question है वो आप देख answer है 13 question यह है आपका इसमें जो answer से वो यह रहे अगर मैं detail answer आपको समझाओं पूरा तो वीडियो 3-4 घंटे की बन जाएगी और इतना समय आप नहीं दे पाऊगे क्योंकि मैंने इससे पहले lengthy videos बना के देख लिए हैं आपके पास समय नहीं रहता इतना कि आप lengthy videos को देख पा question number 14 जो है इसकी बात करें तो यहाँ पर इसका answer आप देख सकते हैं यह रहा note कर लीजिएगा section 3 अब जखी 14 तक तो आपके 2-2 number के सारे questions थे ठीक है अब इसके बाद जो questions है वो सारे के सारे आपके कितने number करेंगे 3 marks करेंगे section C से 3 marks करेंगे तो इसमें भी आपको कोई 8 ही attempt क करना है ठीक है और यह 24 marks आपको देगा 3-3 number का एक एक question रहेगा जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं 15 number question से 3-3 number के question स्टार्ट हो जाएंगे इनके solutions मैंने दे रखे हैं आप आप नीचे देख सकते हैं पूरा पूरा complete solution है यह complete हो गया आपका अब इसके बाद जो next question है उसका आप यह answer बतायता हूं मैं तो यह आपका 16 number question यह भी 3 marks का है जहां पर आप देख रहे हैं 3 marks question है और यह रहा इसका solution जो की नीचे की तरफ आप देखेंगे तो questions देखकर के आप solutions को predict कर सकते हैं मैं next time से केवल पहले questions दिखा दूँगा उसी के उसी वीडियो में आपकी answers भी मैं last में दे दूँगा यह 17th number जो question है यह 3 marks का ही रहेगा इस तरह से अभी तक जब तक section D start नहीं होगा तब तक आपके सारे questions 3 marks के ही रहने वाले हैं तो यह question आप देख सकते हैं इसमें यह इसका solution है अब इसके बाद 18 number question देखिए यह इसका solution है आपर इसके बाद 19 number जो question है यह इसका solution है यह इसका solution है इसके बाद आजए आप next question के जाव 21 number question then यह solution है आपका यह solution है बच्चे पार्ट का 22 number question है आपका यह इसका solution on the screen, बच्वे पार्ट का यह solution है, और यह आपका solution जो है, यहाँ पर खतम हो जाती है, इसके बाद 23rd number question देखिए, यह आपका question है, और इसके नीचे यह answer है, के बाद यह रहा आपका बचा हुआ portion, इसी question का solution का, और यहाँ पर अच्छा जनरल equation निकल लोगी, ठीक है जनरल solution बोल सकते हैं, और 24 number question, तो यह 3 marks कहीं रहेगा, यहाँ पर जो है, आपको solution नीचे दिया गया है, आप चेक कर लीजिए, अब इसके बाद आईए, 25 number question, यह रहा आपके सामने, इसका जो part है, first part पूछा गया है, second part और third part, तीनो part को आपको देने हैं, एक एक number का part हो ग इसके बाद आईए, 26 number पे, यह रहा आपका, इसका हम test जो करेंगे, वो test करेंगे, हम true और false बता देंगे, ठीक है, तो यह आपका test हो जाएगा, इस तरह से इसका correct answer आपको निकालना होगा, अब यहाँ पर आ जाईए, next section D सुरू होगा, section D जो है, यह 20 marks का होगा, इसमें के केवल आपको 5 attempt करने है, यह बहुत जरूरी है कि आप ध्यान से instructions को समझे, इसमें से केवल 5 attempt करने हैं, आपको questions जितने भी दिये जा रहे हैं, तो आपकी choose के इसाब से आप कौन सा question करना चाहते हैं, जैसे कि यह first question है, यह 4 marks के रहेंगे सारे question, 5 questions attempt करेंगे तो 20 marks आपको मिल आप देख सकते हैं, और आजाएए आप यह देखी, यह है इसका solution, अगें यह बचा हुआ पार्ट जो है, यह solution है, और यह solution, 29 number question जो है, इसका answer यहाँ पर है, बच्वे portion का answer यह है, अगें यह बचा हुआ पोशन का answer, यह है आपका answer, और यह हो गया, 30 number question ने आपके सामने यह रहा, इसके solution की बात करें, तो यह आपका solution है, जिसमें आपका table बन गया, और यह आपका solution बाकी जो आप देख रहे हैं नीचे की तरफ, इसके बाद जो है, इसका थोड़ा सा graph जरूर ड्रौ करेंगे, तो इसका graph कुछ इस तरह से बनेगा, ऐसा यह graph है, आज यह next आपका जो question है, उसकी बात करते हैं, यह 31 number question, यहापे जो आपको given data है, उसके बाद में आपको इसको solve करना है, कोई भी आपको पांची attempt करने है, इन question असवे, आपको ध्यान रखना है, यह इसका बचा हुआ remaining part है, इसके बाद आते है, 32 number question पर जिसमें आपको proof करना है, यह रहापका proof, इसके बाद आता है, 33 number question, इसमें आपका graph बनाना है, सब कुछ, क्योंकि line जो दे रखिये, उसके हिसाब से equation क्या बनेगी, वो बताना है, ठीक है न, तो इस तरह से आपका यह solution करना होगा, solution को बड़े ध्यान से समझ लें, इसी तरह के question से, कोई छोटी मोटी शंका है, doubt है, तो आपने class teacher से जरूर clear करें, और यह हो जाएगा आपका solution, 34 number जो है आपका question, यह रहा, solution यह रहा नीचे की तरफ, ठीक है, यहाँ पर यह solution है, यह complete solution जो है, आप नीचे की तरफ चलते जाएगे, तो complete solution हो जाएगा, और इस PDF को कैसे लेना ह यह बतायता हूँ, अगर आप कोई PDF लेना चाहें, तो जरूरी नहीं कि आप PDF लें, अगर आप चाहते हैं, तो आप PDF ले सकते हैं, otherwise आप वीडियो से study कर सकते हैं, वीडियो बिलकुल आपके सामने हैं, और इस तरह के questions आपको exam में देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है, तो यह हो गया आपका solution, और यह रहा, इसका method अगर आप कोई PDF लेना चाहते हैं, तो इस method को follow करेंगे, यहाँ पर सारा कुछ लिखा हुआ है, आप इसको ढंक से पढ़ लें, playlist आपके सामने आ रही है, उसको check करिए, उसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा, जिसकी आपको requirement है, पासर करता हूँ, आपने इस वीडियो के माध्यम से समझ लिया होगा कि आपके sample papers कितने महत्वपून है, thank you very much, have a good day.